Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number seven, find the squares of the following numbers by visual method. चलिए सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, हमें निकालना है 52 का स्क्वायर, ठीक है। तो इस नंबर का स्क्वायर निकालने के लिए हम लगाएंगे visual method. Visual method में करते क्या है कि 52 जिसका स्क्वायर निकालना होता है उस साइड का एक स्क्वायर बना लेते हैं, मतलब उतने ही लेंथ का एक स्क्वायर बना लेते हैं, ठीक है। तो हम बनाते हैं 52 को करना है तो 52 का, 52 लेंथ का एक हम बना लेंगे स्क्वायर। मान लीजिए कि ये क्या है, एक स्क्वायर है जिसका लेंथ है 52 दोनों तरफ से, ठीक है। अब ये 52 को क्या करते हैं कि ब्रेक कर लेते हैं दो सिंपल पार्ट्स में, मतलब 52 को लिख सकते हैं हम लोग 50 प्लस 2, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये जो पूरा 52 लेंथ है, ठीक है, हमने यहाँ पर जो ड्रा किया है स्क्वायर, इसका जो साइड है वो 52 है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, सॉरी 52 है, यहाँ पर ये 52 है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। हमने ये स्क्वायर ऐसा ड्रा किया है कि ये 52, 52 लेंथ का है दोनों तरफ से। अब करना क्या है कि यहाँ पर हमें 50 को, 52 को हमने लिख दिया 50 प्लस 2, मतलब कि हम इसको लिख सकते हैं 50 इतना, और यहाँ से ब्रेक कर दे सक-, कर सकते हैं यहाँ पे, और 2 मान सकते हैं इसको, और इधर भी वैसे कर लेंगे। यहाँ पे मान लेंगे कि ये, ये, ये जो है 50 है और ये क्या है 2 है। अब इसको ज्वाइन कर लेंगे ऐसे, और इसे ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। होगा क्या कि यहाँ पर अब देखिए ये बन गया छोटा सा स्क्वायर, तो 50 इंटू फिफ्टी मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ लिखेंगे, तो ये जो 50 है और ये जो 50 है दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखिए, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, और दो जीरोज हैं दोनों को लगा दीजिए। अब देखिए ये एक्चुअली एक रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल में क्या करते हैं, लेंथ इंटू ब्रेथ करते हैं। तो ये वाली जो लेंथ है यहाँ से लेकर के यहाँ तक वो एक्चुअली 50 है, और ये जो 2 है फिर ये भी 2 होगा और ये भी क्या होगा 50 होगा, क्योंकि ये स्क्वायर है ना, हमने ऐसा बांटा हुआ है कि ये 2 2 होगा या 50 होगा। ओके, मतलब जिधर ऐसा जिधर हुआ जैसे जैसे हुआ है वैसे ही इधर भी होगा, जैसे ये 50 है तो ये भी 50 होगा, ये 2 है तो ये भी 2 होगा, तो ऐसे करके ओके ठीक है। तो यहाँ पर इसकी एरिया क्या हो जाएगी, इसकी एरिया हो जाएगी 2 इंटू फिफ्टी, मल्टीप्लाई कर दीजिए, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है ना रेक्टेंगल का एरिया, 50 इंटू 2 करेंगे तो क्या मिलेगा, 100 मिलेगा, ये हो जाएगा 100। और यहाँ भी कर लेंगे 2 इंटू फिफ्टी, ये हो जाएगा 100, ये हो जाएगा टू टू जब फोर। अब यहाँ पर जो आ गया 4 नंबर्स, इनको बस ऐड कर देंगे तो हमारा निकल जाएगा 52 का square. So 52 square is equal to हो जाएगा 2500 प्लस 100 प्लस ये वाला 100 प्लस ये 4, सबको ऐड कर लेंगे तो मिलेगा हमें twenty five hundred plus one hundred, twenty six hundred, twenty six hundred, twenty seven hundred and four, means हमारा आ जाएगा twenty seven hundred and four, ठीक है। तो हमारा यही आंसर है। तो आप समझ गए होंगे कैसे करना है। चलिए हम एक क्वेश्चन और बताते हैं आपको, इसको इरेज कर लेते हैं। तो देखिए इससे हम फास्ट भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इससे लेंदी होगा और टाइम लगेगा, ऐसा भी नहीं है। जैसे मान लीजिए 95 करना है तो सेकंड करते हैं 95, इसका square करना है, ठीक है। तो 95 को डायरेक्ट लिख दीजिए ऐसे 90 प्लस 5, ठीक है। और तुरंत हम बना सकते हैं यहाँ पर एक, एक छोटा सा square, जिसको हम दो पार्टीशन ऐसे कर सकते हैं छोटा सा। उसके बाद यहाँ भी लिख सकते हैं 90 और यहाँ लिखेंगे 5, फिर यहाँ भी लिखेंगे 90 और यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे 5 और ये लिखेंगे 90, ये होगा 5, ये 5 होगा और ये हो जाएगा 90, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, यदि हम 90 90 को मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन नाइन एट्टी वन और डबल जीरो, फिर ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे अब करना पड़ेगा तो यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए इनको, नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव तो फोर हंड्रेड फिफ्टी, यहाँ पे करिए फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, यहाँ नाइन्टी इंटू फाइव कितना करेंगे फोर्टी फाइव हो जाएगा, फोर हंड्रेड फिफ्टी आ जाएगा। अब सबको ऐड कर दीजिए तो हमारा आ जाएगा नाइन्टी फाइव का square, ninety five square equal to क्या आ जाएगा eighty one hundred plus four hundred fifty plus four hundred fifty plus ये फाइव, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ऐड कर लीजिए, देखिए फोर फिफ्टी और फोर फिफ्टी ऐड करेंगे तो कितना आएगा नाइन हंड्रेड, ठीक है। नाइन हंड्रेड ऐड करेंगे यहाँ पर एटी वन हंड्रेड में से तो कितना मिल जाएगा nine thousand, nine thousand twenty five हो जाएगा ये, means nine thousand twenty five आएगा आंसर। क्लियर है। चलिए थर्ड करते हैं। यदि थर्ड करना हो हमें, यहाँ पर दिया हुआ है फाइव हंड्रेड फाइव, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि फाइव हंड्रेड फाइव को ब्रेक करेंगे दो पार्ट्स में और ये ऐसे करेंगे फाइव हंड्रेड प्लस फाइव, तो यहाँ भी करना पड़ेगा, एक बड़ा सा square बना लीजिए। उसके बाद हम इसको ब्रेक कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पर 500 और ये लिखेंगे 5, यहाँ लिखेंगे 500 और ये लिखेंगे 5, 500, ये हो गया 5, ये हो गया 5 और ये हो गया 500। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए, 500 इंटू फाइव हंड्रेड मीन्स मिल जाएगा 25 एंड फोर जीरोज, राइट। यहाँ पे करेंगे तो फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, और यहाँ फाइव हंड्रेड इंटू फाइव हो जाएगा तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। सबको ऐड कर लेंगे अंदर के square के अंदर जो नंबर्स हैं, मीन्स यही हो जाएगा आपका फाइव हंड्रेड फाइव का। सो फाइव हंड्रेड फाइव का square जो होगा वो हो जाएगा Two five four plus twenty five hundred plus twenty five hundred plus twenty five, ठीक है। अब यहाँ पे ऐड कर लीजिए सबको। देखिए twenty five hundred twenty five hundred कितना हो जाएगा, फाइव थाउजेंड। फाइव थाउजेंड यहाँ पे ऐड करेंगे तो मिलेगा आपको twenty five five triple zero और प्लस ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी फाइव को हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो मिल जाएगा two five five zero twenty five. ये आपका हो गया नंबर, ये आपका आंसर हो गया। ओके, तो ऐसे आप निकाल सकते हैं नेक्स्ट वाला भी। चलिए सॉल्व कर लेते हैं फोर्थ वाला भी। उसके बाद जो बचे हुए नंबर है आप कर सकते हैं खुद। चलिए फोर्थ कर लेते हैं। फोर्थ आपका है seven hundred two. Seven hundred two को लिख लीजिए पहले सेवन हंड्रेड प्लस टू, उसके बाद बना लीजिए एक स्क्वायर और इस स्क्वायर को दो भागों में बांट लीजिए। यहाँ पे पहला पार्ट है यहाँ पे सेवन हंड्रेड और दूसरा हो जाएगा टू। इसको जो है ऐसे करके हम पार्टीशन कर लेंगे और यहाँ से भी पार्टीशन कर लेंगे। यहाँ पे ये टू रहेगा और ये होगा क्या सेवन हंड्रेड। अब क्या करिए मल्टीप्लाई कर लीजिए, seven hundred into seven hundred कितना हो जाएगा यहाँ पर लिखिए, तो सेवन सेवन फोर्टी नाइन और फोर जीरोस। फिर यहाँ पे देखिए ये भी सेवन हंड्रेड रहेगा और यहाँ पे टू रहेगा, ये भी टू रहेगा और ये सेवन हंड्रेड होगा। सेवन हंड्रेड इंटू टू कितना हो जाएगा फोर्टीन हंड्रेड। यहाँ पे क्या करेंगे seven into two fourteen hundred यहाँ भी आएगा, फिर टू टू जब फोर यहाँ पे आएगा। तो अब इन सबको ऐड कर लेंगे तो क्या मिलेगा, सेवन हंड्रेड टू का स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा four nine one two three four इतना plus fourteen hundred fourteen hundred कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट हंड्रेड प्लस ये फोर ऐड कर लेंगे। तो अब यहाँ पे आंसर आएगा हमारा तो four nine two eight zero four, ये आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो मतलब ये भी सिंपल मेथड है और ये भी अच्छा है, आप देख करके विजुअली जो है सॉल्व कर सकते हैं। तो जो लोग विजुअल पर्सन्स होंगे, जो केवल माइंड में इमेजिन करके सॉल्व करते होंगे कोई क्वेश्चन, तो ये उनके लिए काफ़ी बेस्ट मेथड है। ओके, <laughs> मैं भी एक Visual Method हूँ, मतलब सॉरी मैं भी विजुअल मतलब तरीके से सॉल्व करता हूँ, तो ये मेरे लिए आसान तरीका है एक्चुअली से, मुझे अच्छा लग रहा है इसे। ओके, तो आपको भी लगा होगा, ठीक है, यदि आपको लगा है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, कुछ ना बताइए इसके बारे में। एंड और जो मेथड्स हैं, कौन मतलब आसान है, Visual Method आसान है या फिर Column Method आसान है या डायगोनल मेथड आसान है, कौन सा मेथड जो है आपको सिंपल लगा, ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मैं आपका रिप्लाई का इंतजार करता रहूँगा। Okay, thank you so much, bye.